नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है तपन और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल typical tapan। अक्सर हम लोग मशीनों में कैश डिपॉजिट करने के लिए जाते हैं, यानी कि जो हमारे बैंक है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, आईसीआईसीआई बैंक है, एचडीएफसी बैंक है, इसके अलावा अन्य कई बैंकों में भी cash deposit machine की सुविधा होती है, जिसके अंदर हम जा कर के अपना कैश, जो भी हमारा रोकड़ा है, नकद है, वो उस मशीन के अंदर डालते हैं और जिस अकाउंट में हमको उसमें डालना है, या वो तो हमारा अकाउंट हो सकता है या किसी और का अकाउंट हो सकता है, उस अकाउंट में वो पैसा तुरंत जमा हो जाता है। तो आज के वीडियो में मैं बताऊंगा कि cash deposit machine में कैश डालना कितना खतरनाक हो सकता है। तो वीडियो को पूरा देखिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ATM और बैंकिंग टेक्नोलॉजी से जुड़ी हुई कई जानकारियां मेरे वीडियोस में मिलती रहती है। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी भी हमेशा ATM में या किसी cash deposit machine में पैसा जमा करने के लिए जाते होंगे, आप अपने अकाउंट में या अपने किसी दोस्त के अकाउंट में वो पैसा उस मशीन के अंदर डालते हैं। तो उस मशीन में डालते समय हमको ये सावधानी रखनी है कि अगर आपको जिसके भी खाते में पैसा डालना है वो बहुत ही ज़रूरी काम हो, यानी कि किसी की जीवन और मृत्यु का प्रश्न हो, या फिर आपके किसी मित्र को हॉस्पिटल में ज़रूरत हो, या फिर किसी के एग्ज़ाम की फ़ीस भरनी हो, कॉलेज की फ़ीस भरनी हो और उसके खाते में आप पैसा जमा करने जा रहे हैं, तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि cash deposit machine का उपयोग ना करें। एकदम इमरजेंसी सिचुएशन में, एकदम आपातकालीन परिस्थिति में cash deposit machine का उपयोग नहीं करें, क्योंकि ये बहुत ही खतरनाक हो सकता है। खतरनाक इस दृष्टि से हो सकता है कि अगर आपने कैश जमा किया और कैश फंस गया तो आपका पैसा एक या दो दिन के लिए अटक जाएगा, सामने वाले को भी नहीं मिलेगा, आपको भी वापस नहीं मिलेगा। तो आपने जिस काम के लिए पैसा डाला है वो काम पूरा नहीं हो पाएगा और पैसा मशीन में डालना वेस्ट हो जाएगा। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ATM Machine, नॉर्मल सादा ATM Machine और cash recycler machine या जिसको हम cash deposit machine भी कहते हैं, दोनों में काफ़ी अंतर होता है। ATM Machine में सिंपल मैकेनिज्म होता है, लेकिन cash recycler machine जिसके अंदर हम पैसा जमा भी कर सकते हैं, पैसा निकाल भी सकते हैं, उसका मैकेनिज्म बहुत ही जटिल होता है, क्योंकि उसी में कैश जमा होता है, उसी से कैश बाहर निकलता है, तो उसके खराब होने की संभावना ज़्यादा रहती है, यानी कि उसके अंदर नोट्स फंसने की संभावना बहुत ही ज़्यादा रहती है। तो अगर आप एक बहुत ही इमरजेंसी सिचुएशन के लिए पैसा जमा कर रहे हैं तो cash deposit machine में पैसा जमा करना एक खराब आइडिया है। Cash deposit machine में पैसा जमा नहीं करना चाहिए। इसके मतलब cash deposit machine में अगर आप पैसा नहीं जमा करें तो किस में जमा करें? तो आपको बैंक काउंटर पे जाके पैसा जमा करना चाहिए, क्योंकि उसमें गारंटी रहती है कि आपका पैसा जमा हो ही जाएगा। हालांकि उसमें आपको कुछ चार्ज देना पड़ेगा, लेकिन आपका पैसा फंसेगा नहीं, पैसा अटकेगा नहीं और 100% सामने वाली पार्टी को पैसा मिल जाएगा। Cash deposit machine में आपने अपना पैसा डाला और अगर वो फंस गया, जिसकी संभावना बहुत ज़्यादा होती है, अगर वो फंस गया तो वो बैंक वाले जब आएंगे उस मशीन को ओपन करेंगे, उसमें से आपका फंसा हुआ कैश निकालेंगे, उनका पूरा कैश टैली करेंगे, उनकी पूरी बैंकिंग की प्रक्रिया करेंगे, उसके बाद आपके खाते में वो पैसा वापस आएगा। तो अपना पैसा तो फंस गया। मान लीजिए कि आपने फ्राइडे को, शुक्रवार को पैसा जमा किया और उस समय वो पैसा उस मशीन में फंस गया, तो अब बैंक वाले तो सोमवार को आएंगे, शनि और रविवार छुट्टी होती है, तो वो सोमवार को आने के बाद में ही आपका पैसा आपके अकाउंट में क्रेडिट होगा। तो आपने जी किसी इमरजेंसी के लिए, हॉस्पिटल सर्विसेज के लिए, किसी को कॉलेज की फ़ीस भरनी हो, किसी को एग्ज़ाम की फ़ीस भरनी हो, किसी को बहुत इमरजेंसी की ज़रूरत हो पैसों की, उस कंडीशन में अगर अगर पैसा किसी के खाते में जमा करने जा रहे हैं तो मेरा आपसे अनुरोध है कि cash deposit machine का उपयोग नहीं करें, क्योंकि उसमें पैसा फंसने की बहुत संभावना रहती है। आप पैसे जमा करने के, पैसे भेजने के किसी और तरीके का उपयोग करें। कई तरह के तरीके होते हैं, गूगल पे है, अकाउंट, बहुत सारी यूपीआई सर्विसेज है, उनका उपयोग करें, क्योंकि अगर उसमें ट्रांजैक्शन फेलियर होता है तो बहुत जल्दी रिफंड मिल जाता है। लेकिन कैश डिपॉजिट में क्योंकि वो कैश का सवाल है, तो बैंक वाले आएंगे, उस नकद को टैली करेंगे, फिजिकली उनको टैली करने के बाद ही वो आपके खाते में वापस आएगा। इसलिए cash deposit machine का उपयोग अगर एकदम इमरजेंसी सर्विसेज के लिए आपको कैश डिपॉजिट करना है तो प्लीज़ उसका उपयोग नहीं करें। इस उसके अलावा जो दूसरे रास्ते हैं कैश जमा करने का, उनका उपयोग करें। तो ये था आज का वीडियो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा, बहुत ही अच्छी जानकारी मिली होगी। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ATM से जुड़ी बहुत सारी अच्छी अच्छी जानकारी मैं आपको देते रहता हूं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।